नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ एसपी शर्मा। आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा एक इजी Rose Flower Plant जो कि बहुत ही आसानी से आप अपने गार्डन में या घर पर टेरेस के ऊपर पॉट में बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। Easy maintenance rose flower plant है। मेरे पास पिंक कलर का हाई फ्रेगरेंस एक Rose Flower Plant है जिसका नाम है Damask Rose, यानी कि देसी Rose Flower Plant है। समर सीजन में ये फ्लावर एक दिन टिकते हैं और विंटर सीजन में दो दिन टिकते हैं और अभी रेनी सीजन में भी दो दिन टिकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं टिकते। लेकिन इसका जो फ्रेगरेंस है, आप अगर टेरेस के ऊपर एक फ्लावर प्लांट लगाएंगे और जिस टाइम ये फ्लावर खिलेंगे अर्ली मॉर्निंग आप अगर टेरेस के ऊपर आएंगे तो पूरे टेरेस आपका महक जाएगा। इतनी अच्छी फ्रेगरेंस है इसका, बहुत दूर से आपको खुशबू आएंगे, बहुत ही अच्छा खुशबू है। और ये फ्लावर प्लांट नॉन ग्राफ्टेड है, काटिंग से बहुत ही आसानी से ग्रो होता है। मैंने भी काटिंग से ग्रो किए हैं। ये देखिए दस इंच की एक पॉट में लगा हुआ है। आने वाले समय में अक्टूबर मंथ में इसको मैं बारह इंच की पॉट में शिफ्ट करूंगा। चौदह इंच की पॉट भी होंगे तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि देसी Rose Flower Plant को थोड़ा सा बड़े पॉट में आप शिफ्ट करेंगे तो आपकी फ्लावर प्लांट काफ़ी अच्छा होगा और बहुत फ्लावर खिलते हैं। ये देखिए इसमें भी बहुत फ्लावर है, बर्ड्स है। ये देखिए बर्ड्स भी दिखाते हैं आप लोगों को। आज ये वीडियो आप लोगों के साथ मैं इसलिए शेयर कर रहा हूँ ताकि आप लोग भी एक आपके पास इजी मेंटेनेंस वाली Rose Flower Plant को ग्रो कर सके। और बहुत ही हार्डी प्लांट है ये, बहुत जल्द डाईबैक का शिकार नहीं होते, बहुत जल्द ये मरते भी नहीं हैं। बहुत ही अच्छी प्लांट है। जैसे कि जंगली Rose Flower Plant होता है बिल्कुल सेम वैसा ही होता है, बहुत ज़्यादा हार्डी होता है, इसमें बीमारी भी कम लगते हैं। इसलिए मेरा मानना यह है कि आप लोग एक Damask Rose यानी कि देसी Rose Flower Plant की कटिंग्स कहीं से भी कलेक्ट कर लीजिए और अपना घर पर कटिंग्स लगा लीजिए, या प्लांट मिल जाते हैं तो प्लांट भी लगाइए, तो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा फ्लावर मिलेंगे। ये देखिए मेरे फ्लावर प्लांट काफ़ी ज़्यादा बुशी है, थोड़ा सा दूर से दिखाते हैं। ये देखिए दो साल की एज है फ्लावर प्लांट की, बहुत सारे ब्रांचेस है। और इस बार अक्टूबर मंथ में जब मैं प्रूनिंग करूँगा उसके बाद ये फ्लावर प्लांट और भी काफ़ी ज़्यादा बुशी हो जाएंगे और साल भर ऑलमोस्ट फ्लावरिंग करते रहते हैं।
तो इसका जो केयर है, मैं आदर्श जो Rose Flower Plant की केयर है सेम केयर करते रहता हूँ। वैसे ही आप लोग भी केयर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कभी आप लोगों को अगर कटिंग्स लगाना है तो मैं थोड़ा सा बता देता हूँ कटिंग्स कैसे लगाएंगे। ये देखिए, एक पतली सी ब्रांचेस है, इसमें से भी कटिंग्स लग जाएंगे। कटिंग्स लगाने के लिए आपको ऑलमोस्ट सिक्स मंथ पुराना एक ब्रांच लेना है। ये देखिए, ये जो ब्रांचेस देख रहे हैं आप, ये छः महीना पुराना है, सिक्स मंथ ओल्ड है। यहाँ से आप कट करें और छः से आठ इंच लंबा रखें, उसके बाद आप कट करें। और एक गार्डन सॉइल ले लीजिए, थोड़ा सा एक सिक्स इंच की पॉट ले लीजिए या चार इंच की पॉट ले लीजिए, उसमें लगा दीजिए और आपको शेड में रख लेना है। उसके बाद एक महीने के अंदर आपकी फ्लावर प्लांट्स की जो कटिंग्स है वो सक्सेस हो जाएगा। लेकिन आपको ध्यान रखना है, कम से कम दो से ढाई महीना लगता है पूरा हंड्रेड परसेंट सक्सेस होने के लिए कटिंग्स को। इसलिए आप ढाई महीना से पहले कटिंग्स की रिपोर्टिंग ना करें। आने वाले समय में आप लोगों के साथ भी मैं कटिंग्स के लिए और वीडियोस लेकर आऊँगा और आप लोग देख पाएंगे ये कटिंग्स कैसे ग्रो करना है। insecticide में आप Confidor one M L per litre water dissolve करें, ये फ्लावर प्लांट के ऊपर अभी हर दस दिन में स्प्रे करें। दस दिन में एक बार आप Confidor, एक बार Intrepid यूज करें। Intrepid दो M L per litre water dissolve करें और ये फ्लावर प्लांट के ऊपर स्प्रे करें। शाम के टाइम स्प्रे करेंगे आप। शाम के टाइम स्प्रे करते समय आप ध्यान रखिएगा प्लांट की जो लीफ है, लीफ गीली ना हो। ये देखिए अभी गीली है, यानी कि जिस टाइम गीली रहेंगे लीफ उस टाइम आप अगर स्प्रे करेंगे तो आपको अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। fungicide आप दस दिन अंतर से एक बार दीजिए, एक बार Ridomil gold दे दीजिए, दो ग्राम पर लीटर वाटर, एक बार Bavistin स्प्रे करें, one point five gram per litre water, दोनों के बीच में दस दिन की गैप दीजिए। पीजीआर आप हर हफ्ता एक बार स्प्रे करें। आपके पास Biovita X होंगे, Biovita X two M L per litre water. आपके पास अगर ओमेगा गोल्ड प्लस है दो M L per litre water. आपके पास Biovita X है तो दो M L per litre water. कोई भी एक पीजीआर यूज करें या अल्टरनेट करके यूज करें। मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट आपको यूज करते ही रहना है, तो आप दस से पंद्रह दिन अंतर से एक बार मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट स्प्रे करेंगे तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेंगे। ये देखिए न्यू ब्रांचेस और आते जा रहा है, न्यू न्यू ब्रांचेस आएंगे तो उसमें भी बर्ड्स लगेंगे। और इसमें कभी-कभी तो बर्ड्स बहुत ज़्यादा लगते हैं, एक साथ आठ से दस बर्ड्स लगते हैं। अभी ऐसा नहीं है। ये देखिए इसमें तीन था, तो बहुत ज़्यादा फ्लावर खिलते हैं। और जो fertilizer है, fertilizer के लिए मैं बात करूंगा, आप लोग GREEN GARDEN का मिक्स fertilizer दीजिए। इनकेस अगर GREEN GARDEN की मिक्स fertilizer नहीं है, वो कंडीशन में आप रेनी सीजन में एन पी के तेरह चालीस तेरह, तेरह चालीस तेरह, ध्यान रखिएगा, दो ग्राम ये जो सॉइल है सॉइल मीडिया में देना है। fertilizer में मैं GREEN GARDEN का मिक्स fertilizer यूज करता हूँ। ये देखिए मेरे पास मिक्स fertilizer है, बारिश के कारण ये थोड़ा सा नमी पकड़ लिया है। यहाँ से मैं आधा चम्मच, ये स्टील के चम्मच की आधा चम्मच देंगे और हर दस दिन अंतर से एक बार हम आधा चम्मच दे देते हैं। ऐसे करके आपको भी देना है। ये सॉइल के ऊपर बिखेर देंगे। आपको अलग-अलग प्रकार की fertilizer देने की ज़रूरत नहीं है। इसके साथ आप एक चम्मच Neem Khali दे सकते हैं और अभी और कोई भी ऑर्गेनिक fertilizer हम इसमें प्रोवाइड नहीं कराएंगे। Seaweed granules अगर है तो Seaweed granules एक चम्मच दे दीजिए। मेरे पास Seaweed granules है, मैं भी एक चम्मच Seaweed granules दे देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर एक चम्मच Seaweed granules है और, और एक चम्मच Neem Khali है। ये मैं पॉट की चारों साइड में डाल देंगे धीरे धीरे करके, ऐसे करके आप लोग दीजिए। और इसके साथ साथ इनकेस अगर आपके पास GREEN GARDEN की मिक्स fertilizer नहीं है तो वो कंडीशन में आपको एन पी के तेरह चालीस तेरह लेना है और दो ग्राम आपको दे देना है। दो ग्राम आपको तेरह चालीस तेरह देना है। तेरह चालीस तेरह आपको हर दस दिन अंतर से एक बार देना है रेनी सीजन की टाइम। इससे ज़्यादा नहीं देंगे और इससे कम भी नहीं देंगे। दस से लेके बारह इंच पॉट के लिए है। और आपके पास अगर GREEN GARDEN की मिक्स fertilizer नहीं है, आप अगर परचेस करना चाहते तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp नंबर दिया हुआ रहेगा, वहाँ से जाके आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और आप अगर अपना घर पर बनाना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन में एक लिंक प्रोवाइड करा दिया है मैंने, उसका वीडियो है, वो वीडियो देख लीजिएगा और आप अपना घर पर बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। ऐसे करके आप बना के यूज करें तब भी चलेगा। ऐसे ही करके आप अगर केयर करते रहेंगे तो आपके फ्लावर प्लांट में ह्यूज क्वांटिटी में फ्लावर, मल्टीपल ब्रांचेस आएंगे और आपके प्लांट हमेशा हेल्दी रहेगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है और अगर पसंद आते हैं तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो लेकर आऊँ आप तक तुरंत पहुँच सके। दोस्तों आज यही तक है, इसके बाद फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, नया जानकारी लेकर आएंगे। Thanks for watching.